ये मेरे पास वाशिंग पाउडर का एक खाली पैकेट है और इसका इस्तेमाल करके मैं एक बहुत ही सुंदर, बहुत ही यूजफुल चीज़ बनाने का तरीका बताने जा रही हूँ इस वीडियो में। तो ये लेडीज़ के बहुत काम आने वाली चीज़ है। मैंने ये एरियल का पैकेट लिया है, आप कोई भी पैकेट ले सकते हैं। ये वन के जी का पैकेट है। तो इसे अच्छे से वॉश कर लें और इसके बाद ये देखिए नीचे की तरफ से भी मैंने इसे कट कर लिया है और ये इस तरह से सीधा हो गया है। और जब आप इसमें से वाशिंग पाउडर निकालें तो इसे कट करके ही निकालें, जिससे कि ये ज़्यादा ख़राब ना हो ऊपर से। तो दोनों साइड से कट करने के बाद हमने ये यहाँ से भी कट कर लिया है। यहाँ पर जो जॉइंट लगा है और ये जो एक्स्ट्रा पार्ट है इसे भी कट करके निकाल देंगे और इस तरह से हम इस पॉलीथीन को पूरा ओपन कर लेंगे। ये देखिए, तो एक इस तरह का पीस इसमें से निकला है जो कि काफ़ी बड़ा है। इसे ओपन करने के बाद अब हम इसे इवनली कट करेंगे। तो इसे फोल्ड कर रही हूँ मैं इस तरह से, जिससे कि ये अच्छे से कट जाए, दोनों साइडों से बराबर कट कर लें। इसे आप चाहें तो स्केल से मार्क कर लें, पहले सीधी लाइंस बना लें और उसके ऊपर से कट लगाएंगे तो ये इवन कटेगा, बराबर कटेगा। ये देखिए एक साइड कट कर लिया है और इस तरह से हमारे पास एक रेक्टेंगुलर पीस तैयार होगा और ये इसका दूसरा साइड है। तो जितना भी एक्स्ट्रा है इसे ट्रिम कर लें, ज़्यादा नहीं कट करना है इसे। और इस तरह से हमारे पास एक इवन पीस तैयार हो गया है चारों तरफ से। इसके बाद मैंने एक कपड़ा लिया है, तो ये काफ़ी थिक कपड़ा है, कोई भी कपड़ा आप ले सकते हैं इसके लिए पुराना। और ये देखिए इस तरह से नाप लिया है मैंने इसको। अब इसी के नाप से हम इसे डबल कर लेते हैं। तो डबल कपड़ा चाहिए हमें, जो कि पॉलीथीन से थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए चारों तरफ से। तो ये देखिए डबल कर लिया है इसको और इसके बाद हमने इसे इस तरह से रखा है। अंदर की तरफ सीधा साइड है, ये इसका उल्टा साइड है। और फिर से नाप लेते हैं इसे पॉलीथीन से और बस साइडों से आधा आधा इंच इसे एक्स्ट्रा रखना है सिलाई लगाने के लिए। और जो भी एक्स्ट्रा था उसे मैंने कट कर लिया। ये देखिए इस तरह से मैं सिलाई लगा देती हूँ। यहाँ पर सिलाई लगा ली है मैंने दोनों साइड्स में, ये देखिए। और इसके जो कोने हैं अंदर के, उनको हल्का सा ट्रिम कर लें, जिससे मोड़ने में आसानी रहेगी और कॉर्नर अच्छे से बाहर आ जाएंगे। ये देखिए सिलाई करने के बाद इसे सीधा कर लिया है और ये एक थैली जैसा पीस बन गया है। और जो पॉलीथीन हमने ली थी उसको इस तरह से फोल्ड करके हमें इसके अंदर लगाना है। जो कपड़े का बैग हमने रेडी किया है उसके अंदर अच्छे से कॉर्नर्स को बिठा लें और साइडें भी अच्छे से सेट कर लें इसकी। ये देखिए कहीं से भी पॉलीथीन मुड़ी नहीं होनी चाहिए, तो इसे अच्छे से सेट कर लें। और इसके बाद ये जो ओपन पार्ट है इसे भी क्लोज कर लेते हैं। तो आगे की तरफ भी ये थोड़ा सा बड़ा था, तो इस तरह से पॉलीथीन इसके अंदर पूरी तरीके से सेट आई है। तो इतना ही बड़ा रखना है अपने कपड़े को।
ये बेडशीट का कपड़ा है, उसमें से थोड़ा सा पीस बच गया था और ये काफ़ी अच्छा भी दिख रहा था, तो मैंने इसका इस्तेमाल कर लिया है। आप कोई भी कपड़ा ले सकते हैं, नया पुराना, जो भी आपके पास एक्स्ट्रा पड़ा हो, बस वो थिक होना चाहिए, थोड़ा सा मोटा होना चाहिए। और ये देखिए आगे से क्लोज करने के बाद मैं इसे इस तरह से सिलाई लगा रही हूँ चारों तरफ से, तो काफ़ी फिनिशिंग के साथ आप इसे सिलाई लगा दें, जिससे कि जो पॉलीथीन इसके अंदर है वो कपड़े के साथ पेस्ट हो जाएगी। और इस तरह से हमारा कपड़े का पीस तैयार हो गया है एक रेक्टेंगुलर शेप में। तो इस तरह से सिलाई लगा लेते हैं इसको। और इस तरह से मैं एक पॉलीथीन का इस्तेमाल करके आपको लेडीज पर्स बनाने का तरीका बताने जा रही हूँ, जिसे बनाने का तरीका बहुत ही आसान है। ये देखिए सिलाई लगा ली हमने और इसके बाद इस तरीके से मोड़ कर देख लीजिए आप इसे। ये देखिए नीचे के पार्ट को इस तरह से मोड़ेंगे और ऊपर के पार्ट को हमने इस तरह से मोड़ना है। और ये देखिए दो फिंगर जितना स्पेस आप इसमें रख सकते हैं और जहाँ से हमने मोड़ा है उसके ऊपर फिर से सिलाई लगा देते हैं। ये देखिए पूरा नीचे तक सिलने के बाद डबल सिलाई लगा रहे हैं हम यहाँ पर, जिससे अच्छे से मजबूती से चिपक जाए। और ये देखिए थोड़ा सा ऊपर तक सिलाई लगानी है आपको। ये दूसरा साइड है, इसे भी सिलाई लगा रही हूँ मैं। जो इसका कवर है वहाँ तक थोड़ा सा लेकर जाइए सिलाई को, जिससे कि ये ऊपर से अच्छे से अटैच हो जाए। ये देखिए इस तरह से हमारा पर्स तैयार हो गया है। और ये मैंने ली है लेस इसको डेकोरेट करने के लिए। और ये हमारे पास है एक वेलक्रो का छोटा सा पीस, ये दो इंच का पीस है मेरे पास, जिससे हम इसे क्लोज कर पाएंगे। तो चलिए इनको भी अटैच कर लेते हैं इसके साथ। ये देखिए ऊपर की तरफ हमने पीस को इस तरह से रखा है और जिससे हमें पता चल जाए इसे कहाँ पर लगाना है। बिल्कुल सेंटर में हम इसे लगा लेते हैं और उसके बाद हम इसे सिलाई लगा देते हैं। ये देखिए इसके किनारे किनारे पर सिलाई से इसे पेस्ट कर लें पर्स के साथ में। तो ये सिलाई लगा ली है और इस तरह से हम इसे क्लोज भी कर सकते हैं वेलक्रो की हेल्प से। थ्रेड कट कर दिया है और ये देखिए इस तरह से इसे बंद किया जा सकता है। दूसरा पीस है उसे भी इसके साथ चिपका देते हैं और फिर से इसे अरेंज करते हैं और पता चल जाएगा हमें दूसरा पीस कहाँ पर लगाना है। एकदम फिक्स जगह पर इसे इस तरह से निकाल दें और इसे अच्छे से दबा के रखें और यहाँ पर हम एक पिन लगा देते हैं जिससे ये अपनी फिक्स जगह पर लगेगा।
ये देखिए, पिन लगा दी हमने। और यहाँ पर सिलाई करना थोड़ा मुश्किल है तो हम यहाँ सिलाई हाथ से लगाएंगे, मशीन से नहीं लगाएंगे। और इसके बाद हम इसे लेस लगाकर डेकोरेट कर लेते हैं। तो इसका कवर वाला पार्ट है, वहाँ पर हमने लेस को इस तरह से अरेंज किया है, साइडों में थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा रखा है मोड़ने के लिए, और इस पर सिलाई लगा लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से सिलाई लगा लेते हैं और ये जो पार्ट है इसे अंदर की तरफ मोड़ लेते हैं। और इसमें कुछ स्टोन्स लगे हैं तो उनको मैं निकाल देती हूँ, अदरवाइज़ मशीन की जो नीडल है वो टूट सकती है। तो स्टोन्स निकाल दिए हैं और बाकी हिस्से को हमने अंदर की तरफ टर्न कर लिया है और सिलाई लगा देते हैं। कॉर्नर में अच्छे से फिनिशिंग देना ज़रूरी है। नीचे का पार्ट बाहर की तरफ निकला नहीं होना चाहिए, उसे अंदर की तरफ ही रखें। तो ये पीस पिंक कलर का है, मैंने इसमें पिंक कलर की ही लेस इस्तेमाल की है। आपके पास जो भी लेस पड़ी है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं इसको डेकोरेट करने के लिए, अलग से मार्केट से परचेज करने की ज़रूरत नहीं है। तो एक साइड से हमने लगा ली है सिलाई और ये दूसरा साइड है, यहाँ पर भी सिलाई लगा ली है। इधर से भी स्टोन्स हटा देते हैं और इसका जो कॉर्नर है उसे अंदर की तरफ मोड़ देते हैं। उसके बाद सिलाई लगा देंगे इसके ऊपर भी। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए कोने पर सिलाई लगाने के बाद थोड़ी दूरी तक हम आगे तक सिलाई लगाएंगे, इससे फिनिशिंग अच्छी आएगी। और यहाँ से धागे को कट करेंगे, बिल्कुल कोने से धागे को कट नहीं करें। इस तरह से ये हमारा कवर इसका तैयार हो गया है। ये देखिए लेस अच्छे से लग चुकी है और अब हमारा ये काम रह गया है। तो इसे हम सुई धागे से स्टिच करेंगे। बारीक बारीक टाँके हम आसानी से सुई धागे से लगा सकते हैं। मैचिंग कलर का थ्रेड ले लिया है इसके लिए। तो वेलक्रो को बड़ी आसानी से लगाया जा सकता है सुई धागे की मदद से। आप इसे ग्लू लगाकर चिपका भी सकते हैं या चाहें तो सिलाई मशीन से सिलाई कर सकते हैं। ये देखिए थ्रेड कट कर दिया हमने, स्टिच कर लिया था उसको और ये हमारा पर्स बनकर तैयार हो गया है। पीछे से इस तरह से दिख रहा है ये और आगे से इस तरह से दिख रहा है, जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा है। और वेलक्रो को इस तरह से ओपन कर सकते हैं, अंदर देख सकते हैं काफ़ी सारा स्पेस है, बहुत ही स्पेसियस है। आप इसमें अपनी ज़रूरत की कोई भी चीज़ रख सकते हैं। बाहर जाते वक्त आपको जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है आप इसमें रख सकते हैं। आप इसमें पैसे रख सकते हैं, लॉक अगर लगा के जा रहे हैं तो कीज वगैरह रख सकते हैं, मोबाइल रख सकते हैं। तो काफ़ी अच्छे साइज़ में हमने इसको तैयार कर लिया है।
वाशिंग पाउडर की जो पॉलीथीन है उसको हमने लगभग पूरा ही इस्तेमाल किया है, इसमें साइडों से हल्का ट्रिम किया है। ये जो पॉलीथीन है उससे आपका इतने साइज़ का पर्स बन जाएगा। आप चाहें तो उसे ज़्यादा ट्रिम करके इसे छोटा भी बना सकते हैं और कोई बड़ी पॉलीथीन लेकर आप इसको बड़े साइज़ में भी बना सकते हैं। तो ये आपके हाथ में, आप इसे कितना बड़ा रखना चाहते हैं। और तरीका आपने देख ही लिया कितना आसान है इसको बनाना। वेस्ट मटेरियल का इस्तेमाल करके इसे बनाना जितना आसान है उतना ही ये यूजफुल भी है और सुंदर भी उतना ही ज़्यादा दिख रहा है। तो ये आप ज़रूर बनाइए, आपके बहुत काम आएगा। था आज का वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thanks for watching.